नमस्कार दोस्तों, आप अगर नया घर बनवाना चाहते हैं तो बिल्कुल सही वीडियो ओपन किए हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कौन सा कौन सा चीज़ ध्यान रखा जाता है एक घर बनाने के लिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। मैं हूँ प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, ये जो प्लान देख रहे हैं आप स्क्रीन पे 25 फीट बाई 25 फीट का, तो इसी प्लान के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या चीज़ हम लोग ध्यान रखेंगे आगे जाके। तो चलिए दोस्तों, ये प्लान को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो इसमें मैं आपको बता दूं कि ये जो प्लान है इसका ग्राउंड फ्लोर जो है, ग्राउंड फ्लोर में हम लोग एक ड्राइंग एरिया देखने को मिलेगा, हम लोगों को एक गैरेज मिलेगा एंड किचन टॉयलेट। तो ये पूरा सेक्शन जो है, पूरा ग्राउंड फ्लोर जो हो गया, ये आपके गेस्ट के लिए एंड आप यहाँ पे लिविंग एरिया में अच्छे से रह पाएंगे। एंड फर्स्ट फ्लोर में आ जाएंगे दो bedroom and lobby toilet, kitchen हो गया नीचे। तो पूरा सेक्स पूरा आपको ग्राउंड फ्लोर में आ जाएगा पूरा आपका living area and first floor में आ जाएगा आपको रहने के लिए जो बेडरूम रहेगा। ओके दोस्तों, तो अभी हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ग्राउंड फ्लोर जो है फ्रेंड्स, सीट आउट हम लोग को मिलेगा मेन एंट्री पॉइंट में। देखिए यहाँ पे सीट आउट यहाँ पे मिलेगा। तो ये जो घर है, घर को हम लोग थोड़ा हाई किए रखे हैं, जो रोड लेवल है उससे 18 इंची हम लोग हाई रखेंगे घर को, ठीक है। सीट आउट जो मिलेगा हम लोग को 11 फीट 6 इंची बाई 2 फीट 10 इंची। यहाँ पे आप शाम के टाइम आराम से बैठ सकते हैं। तो प्रॉपर हम लोग यहाँ पे सारा कुछ सीट आउट देख रहे हैं, ठीक है। Now garage 12 feet by 12 feet 6 इंची का गैरेज है। आप यहाँ पे एक फोर व्हीलर आराम से रख सकते हैं दोस्तों। इसके बाद ये जो डोर आप देख रहे हैं दोस्तों, मैं इसको थोड़ा क्लियर कर देता हूँ। देखिए ये जो डोर देख रहे हैं, ये वाला डोर, ये 4 फीट का डोर है। इस डोर से एंटर करेंगे तो आपको 11 फीट 6 इंची बाई 13 फीट सिक्स थर्टीन फीट का एक ड्राइंग एरिया मिलेगा। तो आप यहाँ पे सोफ़ा वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं एंड यहाँ पे टीवी कैबिनेट वगैरह रख सकते हैं दोस्तों। एंड इसका जो वेंटिलेशन है ड्राइंग एरिया का, आपको यहाँ पे एक विंडो देखने को मिलेगा दोस्तों फाइव इन फाइव फीट का। नाउ एक टॉयलेट आपको यहाँ पे मिलेगा 4 फीट बाई 7 फीट का एंड किचन जो मिलेगा open kitchen 7 feet by 7 feet का। ओके, नाउ हम लोगों को स्टेयर सेक्शन मिल रहा है, डबल एल शेप में हम लोगों को स्टेयर मिलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड किचन का जो डाइनिंग एरिया होगा वो इस एरिया पे हम लोग करेंगे डाइनिंग एरिया। तो प्रॉपर हम लोग को एक स्क्वायर पोजीशन आपको यहाँ पे मिल रहा है दोस्तों। नाउ हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे आते हैं। तो फर्स्ट फ्लोर के आने से पहले जो मैं आप लोगों को बोला था क्या-क्या चीज़ ध्यान में रखा जाता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अगर घर एक बनवा रहा है कॉन्ट्रैक्टर से, तो उनसे तो पहले आप ये टोटल जो घर है इसका खर्चा ले लीजिए, कितना खर्चा आपको आ सकता है, तो उसके बाद ही आप घर बनाना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि खर्चा अगर आपको मालूम नहीं रहेगा तो अनबिलीवेबल खर्चा हो जाएगा, ठीक है, अनकाउंट अनकाउंटेबल होगा, ठीक है। तो खर्चा बहुत ज़रूरी है। नाउ कलम पोजीशन कहाँ कहाँ होगा वो आप इंजीनियर से बात कर लीजिए। एंड हम लोग वाल कैसे देंगे, आपका जो कलम पोजीशन है, कलम को वाल में दिखाना है, मतलब कॉर्नर पे दिखाना है कि नहीं दिखाना है, वो भी बात कर लीजिए। अगर वो कॉर्नर आपको पसंद नहीं आएगा कि मेरे यहाँ पे कलम निकाला हुआ है, तो ये चीज़ ध्यान में रखिए, ये इंजीनियर से बात कीजिए कैसे आप क्लियर करेंगे, हो गया। उसके बाद हम लोग आएंगे स्टीयर सेक्शन पे। स्टीयर बहुत तरीके का होता है, तो हम लोग यहाँ पे एक मॉडर्न स्टीयर प्रोवाइड किए हैं, ठीक है, डबल एल शेप का। तो पूरा आप यहाँ पे ये जो पोर्शन है पूरा ओपन मिल जाएगा, तो यहाँ पे झूमर वगैरह भी लगा सकते हैं एकदम टॉप फ्लोर में, क्योंकि ये पूरा ओपन रहेगा ना, नीचे से ऊपर तक पूरा ओपन रहेगा, तो यहाँ पे एक झूमर भी लगा सकते हैं। ओके, नाउ ये जो आपका विंडो सनसेट है इसका डिज़ाइन आप देख लीजिए अच्छे से। आप एक एक पॉइंट मार्क करके रखिए क्या क्या मैं बोल रहा हूँ। विंडो डिज़ाइन आपको बहुत ज़रूरी है देखना कि कौन सा वाला डिज़ाइन हम लोग प्रोवाइड करेंगे। ओके, नाउ इसके बाद हम लोग आएंगे फर्स्ट फ्लोर पे। दोस्तों फर्स्ट फ्लोर को हम लोगों को मिल रहा है, देखिए यहाँ से हम लोग स्टीयर अप कर रहे हैं एंड यहाँ पे देखिए स्टीयर सेक्शन पे एक विंडो हम लोग को मिलेगा फाइव फीट या फोर फीट भी दे सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक लॉबी मिलेगा दोस्तों। देखिए लॉबी का जो पोर्शन है टेन फीट टेन इंची बाई इलेवन फीट सिक्स इंची दोस्तों, ठीक है। आप बोलेंगे कि सर ये जो विंडो है ये विंडो थोड़ा इधर क्यों है एंड सेंटर में क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक कॉलम आएगा जो मैं बाद में आप लोगों को दिखाऊंगा। तो कलम पोजीशन भी दिखाऊंगा, इसका कॉस्टिंग भी आप लोगों को बताऊंगा। तो हर एक चीज़ बारीकी से डिस्कस करेंगे, वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। एंड Civil Pathshala जो चैनल है इसको जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। देखिए Civil Pathshala चैनल आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा आगे जाके Civil Engineering टॉपिक के ऊपर। ओके दोस्तों, नाउ यहाँ पे और एक टॉयलेट हम लोगों को मिलेगा five feet by seven feet का। टॉयलेट का प्रॉपर वेंटिलेशन आपको यहाँ पे मिलेगा। एंड ये जो सेक्शन है आप यहाँ पे हैंड बेसिन भी कर सकते हैं, इसका वेंटिलेशन भी यहाँ से हो जाएगा। नाउ दो बेडरूम यहाँ पे मिल रहा है। फर्स्ट वाला जो बेडरूम है eleven feet six inch by twelve feet का, प्रॉपर वेंटिलेशन हम लोग यहाँ पे दिए हैं। एंड सेकंड जो बेडरूम है twelve feet by nine feet का। एंड बेडरूम के साथ आपको अटैच बैल्कनी भी दिया है twelve feet by three feet का। ओके, फर्स्ट फ्लोर पे आपको क्या क्या ध्यान रखना है। फर्स्ट फ्लोर का जो बैल्कनी है, बैल्कनी डिज़ाइन कैसा होगा, फ्रंट का एलिवेशन कैसा होगा, आप इंजीनियर से बात करके उनका एक थ्री डी एलिवेशन बना लीजिए, बहुत ही हेल्प होगा आपको कि आपका घर कैसे बन रहा है, सारा जानकारी आपको वो अच्छे से दे देगा।
एंड इसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो घर है इसका कलम पोजीशन ठीक हो रहा है कि नहीं, एकदम ग्राउंड में आपको कितना डीप जाना है, ये टोटल आपका प्लान में लिखा रहेगा तो कोई इशू नहीं है आपको। एंड इसका प्रॉपर आपको एक थ्री डी एलिवेशन बना लेना चाहिए ताकि आपका जो घर है ये बिल्कुल सही तरीके से हो। नाउ इसका हम लोग कलम पोजीशन जानेंगे दोस्तों। कलम पोजीशन के लिए मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूँ इसको, आपको भी समझ में आ जाएगा अच्छे से। कलम पोजीशन से हम लोग कहाँ कहाँ पे डालेंगे ये देख लीजिए, कुछ इस तरीके का हम लोग मार्क करेंगे। देखिए one sorry one two three four five six seven eight nine, हम लोग यहाँ पे नाइन पीस कलम प्रोवाइड करेंगे दोस्तों। नाइन पीस कलम प्रोवाइड करेंगे। इसका inner wall and outer wall दोनों ही हम लोग सिक्स इंची प्रोवाइड किए हैं दोस्तों। एंड इसका जो खर्चा आएगा दोस्तों, लगभग लगभग आपको इसका खर्चा approx twenty two twenty two lakhs इसका खर्चा आ सकता है ground floor and first floor बनाने में। अगर ये प्लान आपको पसंद आया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके अपना प्यार दीजिए दोस्तों। एंड ऐसे ही फ्रेंड को शेयर कीजिए, क्योंकि आपका दोस्त अगर एक नया घर बनवाना चाहते हैं, वो कुछ इस तरीके का नॉलेज लेना चाहते हैं, कोई नॉलेज नहीं दे रहा है, ऐसा भी हो सकता है। तो दोस्तों ज़रूर अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। कमेंट ज़रूर कीजिए, आपको कुछ अलग लगा हो या आप कुछ अलग चाहते हैं, कुछ अपना प्लॉट के हिसाब से चाहते हैं, फिर भी आप लोग कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों के कमेंट के हिसाब से वीडियो लाता रहूँगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद, वंदे मातरम।